दोस्तों, आप PSEB board के स्टूडेंट हो, class 12th के स्टूडेंट हो, तो अभी अभी की लेटेस्ट अपडेट आई है class 12th की एग्जामिनेशन से रिलेटेड ये अपडेट है। जानते हैं इस अपडेट में क्या बताया गया है। Punjab board की तीन विषयों के एग्जाम कराने पर विचार कर रहा है Punjab board. दोस्तों, सीबीएसई बोर्ड का जो फाइनल डिसीजन आने वाला है सुप्रीम कोर्ट से, उसमें अगर एग्ज़ाम करवाने के बारे में डिसीजन आता है तो Punjab board मुख्य तीन सब्जेक्ट, जो मेन सब्जेक्ट है तीन सब्जेक्ट, उसकी एग्ज़ाम लेगा अगर एग्ज़ाम होती है तो। इसमें बताया गया Punjab board of school education बारहवीं की परीक्षा केवल प्रमुख तीन विषयों पर आयोजित कराने पर विचार कर रहा है। अभी तक परीक्षा की तारीख घोषणा नहीं की गई, लेकिन संभावना जताई जा रही है कि जून में परीक्षा आयोजित की जा सकती है। तो दोस्तों, इस अपडेट में बताया गया है कि आपकी परीक्षा जून में करवाई जा सकती है। पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षा जून 2021 में आयोजित कर होने की संभावना है। वही स्थानीय खबरों से मुताबिक Punjab board केवल मुख्य विषयों के लिए बारहवीं की परीक्षा आयोजित कराने पर विचार कर रहा है। इन सब के बीच में पीएसबी अध्यक्ष ने भी पुष्टि की है कि राज्य में कोविड 19 की स्थिति में सुधार होने के बाद, दोस्तों अगर कोविड 19 की सुधार की स्थिति होती है तो PSEB board की कक्षा बारहवीं की परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसमें यह स्पष्ट लिखा हुआ है। और पीएसबी के चेयरमैन योगराज शर्मा के अनुसार प्रश्न पत्र तैयार हैं। दोस्तों, प्रश्न पत्र भी तैयार कर लिए गए हैं इस खबर के मुताबिक। और पीएसबी बारहवीं की बोर्ड परीक्षा 2000 के 2021 के लिए उत्तर पुस्तिका उपलब्ध करवाई गई है। परीक्षा के लिए कुल छब्बीस केंद्र आवंटित किए गए हैं। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि फिलहाल पीएसबी बारहवीं की बोर्ड परीक्षा 2021 की तारीखें तय नहीं की गई है, लेकिन बोर्ड प्रत्येक स्ट्रीम में तीन अनिवार्य सब्जेक्ट के विषयों के लिए परीक्षा आयोजित करेगा। दोस्तों, अगर परीक्षा होती है, फाइनल डिसीजन आने के बाद में अगर परीक्षा आयोजित की जाती है तो तीन मुख्य तीन विषयों की होगी। आपके जो मेन सब्जेक्ट हैं उसकी एग्जाम होने वाली है, ना कि पूरे जो सब्जेक्ट हैं आपकी उसकी एग्जाम नहीं होने वाली है। आपके मुख्य तीन सब्जेक्ट की एग्जाम होगी। हालांकि कौन से विषय के प्रमुख विषयों के अंतर्गत आते हैं और मार्क्स कैसे तैयार किए गए हैं, इस पर विचार किया जा रहा है। अभी तक इस पर विचार किया जा रहा है कि क्या होता है, एग्जामिनेशन करवाई जाएगी या नहीं करवाई जाएगी। अत्यधिक सुरक्षा के साथ आयोजित की जाएगी परीक्षा। वहीं पीएसबी के अधिकारियों ने कहा है कि वे किसी रूप में परीक्षा आयोजित कराने के लिए तैयार हैं और हालांकि छात्रों की सुरक्षा सर्वोपरि होगी। वह अपने प्रश्न पत्रों के साथ तैयार, लेकिन हम मेडिकल प्रोटोकॉल की भी तैयारी कर रहे हैं। हम परीक्षा अत्यधिक सुरक्षा के साथ करवाए साथ आयोजित की करेंगे। तो दोस्तों, जो पीएसबी के जो बोर्ड के जो अधिकारी हैं, उन्होंने ये कहा है कि अगर परीक्षा आयोजित करवाते हैं तो पूरी सेफ्टी के साथ परीक्षा आयोजित की जाएगी। हाँ, हमारे पास पहले से ही छब्बीस सौ सेंटर जो परीक्षा केंद्र हैं वो उपलब्ध है और संख्या और बढ़ाने के विचार करेंगे, क्योंकि परीक्षा के दौरान छात्रों के छः फीट दूर बैठाया जाएगा। दोस्तों, इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि छः फीट दूर बिठाया जाएगा छात्रों को और जो है छब्बीस सौ केंद्र जो है तैयार हो चुके हैं और घर से तीन किलोमीटर के दायरे में परीक्षा केंद्र किए जाएंगे आवंटित। दोस्तों, अगर परीक्षा होती है तो उसमें आपके जो परीक्षा केंद्र होंगे वो तीन किलोमीटर के दायरे में आपके परीक्षा केंद्र बनाए जाएंगे, दूर नहीं बनाए जाएंगे और तीन किलोमीटर के दायरे में आपकी परीक्षा आयोजित की जाएगी। पीएसबी ने कहा है कि यह कहा है कि प्रत्येक छात्रों को उनके घरों के से तीन किलोमीटर के दायरे में परीक्षा केंद्र आवंटित किए जाए, जिनके छात्रों को बॉडी टेम्परेचर सामान्य सीमा से अधिक पाया जाएगा उनको परीक्षा हॉल में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होगी। अगर दोस्तों कोई भी स्टूडेंट अगर बीमार है और उसका टेम्परेचर हाई है तो उसको जो है परीक्षा हॉल में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। इन छात्रों या अन्य कोविड प्रभावित उम्मीदवारों के लिए पीएसबी मुख्य परीक्षा के आयोजन के दो महीने बाद फिर से परीक्षा आयोजित करेगा। बता देगा कि परीक्षा बारहवीं कक्षा बारहवीं की तारीखों की घोषणा जून में होने की संभावना है। दोस्तों, इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है कि परीक्षा की जो तारीख है उसका जो घोषणा होने वाली है वो आपके जून में हो सकती है, चांसेज है। और पीएसबी बारहवीं परीक्षा में बैठने वाले जो छात्र हैं वो तीन पॉइंट अठारह लाख से अधिक छात्रों को Punjab board में पंजीकरण कराया गया है। तो दोस्तों, परीक्षा अगर CBSE board final decision लेती है कि परीक्षा करवाई जानी चाहिए या नहीं करवाई जानी चाहिए, अगर फाइनल डिसीजन आता है हाँ का आता है कि परीक्षा होनी चाहिए, तो उसमें आपके अगर Punjab board Punjab board परीक्षा करवाती है तो आपके सेफ्टी के अनुसार परीक्षा की जाएगी और मुख्य तीन सब्जेक्ट की आपकी परीक्षा की जाएगी। और जो है आपके जितने भी सब्जेक्ट, पूरे सब्जेक्ट की परीक्षा नहीं होगी, जो आपके तीन सब्जेक्ट है मेन है उसकी परीक्षा आयोजित की जाएगी अगर होती है तो। अब फाइनल डिसीजन का इंतजार है, आज आ जाएगा फाइनल डिसीजन। ऐसा नहीं आएगा कि आज को ये पता लग जाएगा कि आपकी परीक्षा होगी या नहीं होगी, उस पर डिसीजन आने वाला है। और जो है फाइनल डिसीजन आपके तारीखों का जो ऐलान होगा वो एक जून को तारीखों का ऐलान हो सकता है अगर परीक्षा होती है। अगर नहीं होती है तो परिबोर्ड के आधार पर आपको जनरल प्रमोशन दिया जाएगा। तो आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा कि आपको परीक्षा करवाई जानी चाहिए इस टाइम पे या नहीं चाहिए। मैं तो नहीं चाहता हूँ कि इस टाइम पे परीक्षा करवाई जानी चाहिए, क्योंकि इस टाइम पे कोविड नाइन्टीन का इतना जो है सेकेंड बैच चल रहा है, तो इसमें जो है परीक्षा करवाना बिल्कुल भी संभव नहीं है। और आपकी क्या राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। ये सरकार का फैसला है।